पिछले एपिसोड में हमने देखा था, उस ग्रीन हेयर वाला लड़का ने हाउ चेन से डिमन बॉडी को खरीद लिया था और फिर वो सभी लोग ऑप्शन रूम में चले गए थे। और अब ऑप्शन शुरू होता है और अब ऑप्शन के लिए पहली एक ग्रीन पिल को लाया जाता है और वो लड़की बताते हैं इस पिल को बनाने वाला लीन जीवान है और इसे खाने से आपके पावर 15 मिनट के लिए डबल हो जाती है। अब उस ग्रीन हेयर वाला लड़का का नाम सुनकर लीसीन को याद आ जाता है, यह वही लड़का है इन्होंने पहले एलेक्स खरीदा था। अब यह याद आते हैं लीसीन उस पर चिल्लाने लगते हैं और तभी उस लड़के को भी सभी याद आ जाता है और वो भी लीसीन पर चिल्लाने लगता है। अब इन दोनों की झगड़ा को देखकर हाउचेन इन दोनों को शांत कराता है और कहता है, वो सब पुरानी बातें हैं, उन्हें भूल जाओ और शांत हो जाओ। यह सुनकर दोनों ही शांत हो जाते हैं। तभी वह लड़की उस पिल को 1000 गोल्ड पॉइंट से शुरू करते हैं। यह सुनकर लीसीन और हाउचेन हैरान होते हैं और वह देखते ही देखते ही पिल 1800 गोल्ड पॉइंट में बिक जाती है और यह देखकर वह लड़का बिल्कुल भी खुश नहीं होता है, क्योंकि पिछली बार यह पिल 2000 गोल्ड कॉइन में बिके थी। अब हाउचेन सोचता है, अगर यह पिल मेरे पास होते तो उस डेमन को मारने की इतनी मुश्किल नहीं होती। तभी वह लड़का हाउचेन से कहता है, अगर तुम मेरे एक सवाल का सही जवाब देते हो तो मैं तुम्हें थ्री पिल दे सकता हूँ। और फिर वो हाउचेन से पूछता है, क्या तुमने उस डेमन उनको खुद मारा था? जिस पर हाउचेन कहता है, हमने तुम्हें पहले ही बताया था, उसे हमने खुद मारा है। जो सुनकर वह लड़का उन तीनों पिल को उन्हें दे देता है, पर हाउचेन उन्हें लेने के लिए मना कर देता है, क्योंकि इनकी कीमत बहुत ज्यादा होती है। जिस पर वह लड़का इन्हें अपने दोस्ती के नाम पर रखने के लिए कहता है और कहता है, जब तुम डिमन हंटिंग टॉप थ्री में पहुंच जाओ तुम मुझे अपनी टीम में ले लेना। जो सुनकर लिसीन भड़क जाती है और कहते हैं, तो तुम इसे रिश्वत देने की कोशिश कर रहे हो, भला हाउचेन तुम जैसी कमजोर को टीम में कैसे लेगा? जिस पर वह लड़का कहता है, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तो इसे दोस्ती के नाम पर दे रहा था और मैं तुम लोगों को बहुत काम आऊंगा, इसलिए मैं एक बेहतरीन अल्केमिस्ट हूँ। तभी हाउचेन बोलता है, मुझे मेरा खुद का पता नहीं है क्योंकि मैं टॉप थ्री में पहुंच पाऊंगा या फिर नहीं, क्योंकि बाकी लोग मुझसे भी बहुत स्ट्रांग है और वो सभी फिफ्थ लेवल पर है, लेकिन मैं तो सिर्फ फोर्थ लेवल पर ही हूँ। लेकिन तभी हम देखते हैं ऑप्शन हॉल में एक स्टोन लेकर आते हैं और वो बताते हैं कि इस स्टोन में क्या है कोई भी नहीं जानता। हो सकता है इसमें कोई खजाना हो और हो सकता है यह एक नॉर्मल स्टोन हो। फिर वो उसकी शुरुआत की कीमत टेन थाउजेंड कॉइन से शुरू करते हैं, जिसे सुनकर वहां के सभी लोग सोच में पड़ जाते हैं, क्या हमें इसे खरीदना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि पता नहीं इसमें क्या हो सकता है, कहीं हम इसमें पैसा लगाकर बर्बाद ना हो जाए।
इसलिए कोई भी बोनी नहीं लगा पा रहे होता है। पर तभी सोल बीस्ट बाहर आ जाते हैं और उस स्टोन की तरफ जाने लगता है, पर हाउचेन उसे रोक लेता है। फिर भी वह सोल बीस्ट स्टोन की तरफ जाने लगता है, जिसे हाउचेन यह समझ जाता है इसका और स्टोन का कोई कनेक्शन है, पर उस स्टोन की कीमत बहुत ज्यादा होती है। पर तभी उस लड़का कहता है, यह कीमत ज्यादा नहीं है, बस तुम मुझे अपनी टीम में ले लेना, और वो उसे खरीदने ही वाला होता है। तभी लिसीन उसे खरीद लेती है और उस लड़के से कहती है, हमें तुम्हारी एहसान की कोई जरूरत नहीं है, हमारे पास भी थोड़े बहुत पैसे हैं। जिसके बाद वह लड़का सोचता है, आखिर इस स्टोन में ऐसा क्या खास बात है जिसके लिए उन्होंने बिना सोचे इतना पैसा लगा दिया। और फिर वो अपनी मैजिकल आई से उस सोल बिस्ट का पावर चेक करने लगता है, पर उसे कुछ भी पता नहीं चलता है। और फिर उसकी नजर हाउचेन की चेस्ट पर पड़ती है, जहां उसे कुछ गोल्डन फॉर्मेशन दिखाई देता है। यह देखकर वह लड़का हैरान होता है और फिर वो हाउचेन की हाथ पकड़कर विनती मांगने लगता है कि उन्हें अपनी टीम में ले ले, जिस पर हाउचेन कहता है, ऐसी बात नहीं है, मुझे खुद भी पता नहीं है कि मैं इस टॉप थ्री में पहुंच पाऊंगा। इसे सुनकर वह लड़का अपने पास से पिल्स का थ्री बॉटल निकलता है और उनके बारे में हाउचेन को बताने लगता है, अगर तुम इनका इस्तेमाल करोगे तो तुम्हारी पावर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और इसके इस्तेमाल से तुम बहुत ही इजीली टॉप थ्री में आ जाओगी और इनकी कीमत टेन थाउजेंड से भी ज्यादा है। जब तुम टॉप थ्री में पहुंच जाओ तो मुझे भी अपनी टीम में ले लेना, वरना मैं यहाँ कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। यह सुनकर लिसन भी हैरान होती है और हाउचेन उस लड़के से कहता है, तुम इतनी बड़ी कीमत लगा रहे हो, सिर्फ इसलिए मैं बस तुम्हें अपनी टीम में ले लो। जिस पर वह लड़का कहता है, मैं बस इतना ही चाहता हूँ। जिस पर हाउचेन उन्हें अपनी टीम में लेने का वादा करता है। अभी वहां पर उस स्टोन आ जाता है, जिसे देखकर लीसीन उसे देखने के लिए आगे बढ़ती है, पर तभी उस सोल बीस्ट उसे का लेता है और अपनी डायमंड में चला जाता है, जहां वो अपनी रियल फॉर्म में होता है। और फिर वो स्टोन को खाया था उसमें क्रैक पड़ने लगते हैं और उसमें से एक अंडा निकलती है और उसे उस सोल बीस्ट का जाती है, जिसकी वजह से उनकी बॉडी से एक पावरफुल ओरा निकलते हैं। और यहीं पर हमारे एपिसोड कंप्लीट हो जाता है। इसकी नेक्स्ट एपिसोड भी जल्दी आ जाएगा, तब तक के लिए वेट करना।